Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं Class 12 का चैप्टर ACCOUNTING RATIOS आगे कंटिन्यू, जिसको हम T.S.GREWAL टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं। आपको याद हो पिछली क्लास तक हमने 1 टू 51 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज 52 क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं और यहाँ से रेशियो चेंज हो रहा है, नया रेशियो आ रहा है total asset to debt ratio. Basically क्या है, ये रेशियो भी आपकी लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल पोजीशन को ही रिप्रेजेंट करता है, यानी कि हमारी जो Total Assets है उसके अगेंस्ट में डेट कितना है। ये रेशियो जितना हाई रहेगा उतना कंपनी के लिए बेनिफिशियल है और लेंडर के लिए भी जो लोन प्रोवाइड करते हैं आपको, क्योंकि उनको रिस्क कम है। देखो असेट्स ज़्यादा होगी और हमारे डेट कम होंगे तो फेवरेबल है बिजनेस के लिए। तो इस रेशियो का हायर आना फेवरेबल है कंपनी के लिए, याद रखना। क्वेश्चन की स्टार्टिंग करते हैं, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है calculate total asset to debt ratio from the following information. Long term debt दे रखा है 4 लाख रुपी, Total Assets दे रखी है 7,70,000। चेक करते हैं अब, देखो फार्मूला पहले चेक करो, फार्मूला भी लर्न करने का टेक्निक बताता हूं। देखो डेट इक्विटी रेशियो भी याद करना आसान था, पहले डेट था तो न्यूमिनेटर में डेट लिखते हैं, अपॉन में क्या लिखते थे इक्विटी, ये भी ऐसे ही है। Total asset to debt ratio है, पहले क्या आ रहा है Total Assets, तो पहले Total Assets लिख दो न्यूमिनेटर में, और बाद में क्या आ रहा है डेट, तो डेट लिख दो। Total Assets का मतलब सारी असेट्स, नॉन करंट असेट्स भी, करंट असेट्स भी और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट भी। और डेट किसको बोलते हैं याद रख लो हमेशा, नॉन करंट लाइबिलिटी को, समझ गए। नॉन करंट लाइबिलिटी में जनरली क्या दिखता है आपको, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स और लॉन्ग टर्म प्रोविजन। और एग्जाम्पल की बात करें तो ये देखो, ये एग्जाम्पल लिखे हुए, ये वर्किंग नोट है, खाली हेल्प के लिए लिख रखा है आपको कि बार बार समझाने में आसानी रहेगी। आप भी ऐसे उतार लो, आपको याद हो जाएगा। ये तो बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में तीन आइटम लिखते हैं लाइबिलिटी में, shareholder fund, non current liability और करंट लाइबिलिटी, तो टोटल लाइबिलिटी आ गई। असेट्स में भी तीन ही लिखते हैं, ये आपने बैलेंस शीट की कंपनी की बैलेंस शीट में भी सीख रखा है। वहां लिखते हैं non current assets, non current investment और करंट असेट्स, तो Total Assets आ गई। और कैपिटल एम्प्लॉयड किसके इक्वल है, ये देखो इन दोनों के इक्वल है। अब हमें क्या चीज चाहिए, Total Assets चाहिए क्वेश्चन में, यहाँ आ जाओ। अब Total Assets क्वेश्चन में बाई चांस गिवन है, और क्या चीज चाहिए हमें, डेट चाहिए, तो डेट दे रखा है। ना दे रखा हो Long-term Debts तो निकाल लेंगे, कई बार Total Debt देता है, लेकिन इसमें तो डायरेक्ट ही Long-term Debt है। पुट कर दो क्वेश्चन में, कितना दे रखा है, ये रहा 7,70,000, और डिवाइड कर दो इसको 4 लाख से, करोगे तो 1.925 is to 1 आ रहा है। देखो नियर अबाउट लगभग डबल के आसपास आ रहा है, फेवरेबल है, अच्छी चीज होती है ये, जितना हायर आएगा उतना फेवरेबल है, ध्यान रख लो कंपनी के लिए। और जो लोन प्रोवाइड कर रखा है उनके लिए भी, क्योंकि उनकी सेफ्टी है, जितनी कंपनी के पास उससे मल्टीपल असेट्स होंगी उतना बेटर रहेगा। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 53।
रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है शेयर होल्डर फंड है 1,60,000, Total Debt दे रखे हैं 3,60,000 और Current Liability दे रखी है 40,000। कहता है calculate total asset to debt ratio. हमें जो है total asset to debt ratio find out करना है। ये आपको गिवन है। क्या चीज चाहिए हमें, देखो फार्मूले के अकॉर्डिंग Total Assets और डेट चाहिए। कैसे निकलेंगे, ना तो Total Assets दे रखी ना ही डेट दे रखी है। डेट का मतलब नॉन Current Liability, जिसको लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी भी बोलते हैं, निकल जाएगी। Total Debt किसके इक्वल आपको बताए थे, देखो ये वर्किंग में मैंने बना रखा है, ये लिख लो Total Debt ये रहे non current liability plus current liability. हमें क्वेश्चन में Total Debt भी दे रखे है, Current Liability भी दे रखी है, तो नॉन Current Liability आ गई, उसी को लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बोलते हैं, याद रख लो। या लिख लो पहले, सबसे पहले अब क्या चीज थी आपकी Total Debt, फार्मूला लगाओ, इक्वल है ये non current liability plus current liability, put करते जाओ। ये देखो क्वेश्चन में Total Debt दे रखा है, कितना दे रखा है 3,60,000। बहुत इजी है, ध्यान से करते जाओ। नॉन Current Liability दे नहीं रखी, उसी की रिक्वायरमेंट हमें, बट Current Liability 40,000 गिवन है। दो इक्वेशन में दो फिगर मिल जाए तो तीसरी अपने आप आ गई। इसको इधर ले जाओ, नॉन Current Liability आ गई आपकी, कितनी आ गई, नॉन Current Liability को ही डेट बोलते हैं, ध्यान रख लेना, बार बार रिपीट कर लो। ये बोलते हैं long term liability, non current liability, debt, तीनों का मीनिंग सेम है। लिखो यहाँ पर कितना है 3,60,000 और माइनस कर दो 40,000, तो ये तो 3,20,000 आपकी आ गई। ये क्या चीज आ गई मेरे, डेट तो आ गई, ये रही, क्लियर है। अभी ये तो हमारी निकल गई नॉन Current Liability. अब फाइंड आउट करते हैं Total Assets, कैसे निकलेगी Total Assets. इंफॉर्मेशन में असेट साइड की कोई भी आइटम नहीं है, लाइबिलिटी की तीनों आइटम है। बैलेंस शीट पे चले जाओ, ये रहा शेयर होल्डर फंड भी दे रखा है क्वेश्चन में, ये रहा नॉन Current Liability है वो अभी निकाल ली, Current Liability दे रखी है, यानी कि मेरी लाइबिलिटी साइड की आइटम दे रखी है, लाइबिलिटी की तीनों दे रखी है, तो उसको क्या बोलते हैं टोटल लाइबिलिटी। और टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल बनेगी, Total Assets के ही तो इक्वल बनती है। लिख लो यहाँ पर, यानी कि मेरी Total Assets किसके इक्वल बनती है, टोटल लाइबिलिटी के। लिख लो total assets is equal to total liability including share holder fund है हमारी इक्वेशन। ये देख लो बैलेंस शीट से दो ही तो है। अब हमारी Total Assets आ गई, क्योंकि आपको टोटल लाइबिलिटी निकल गई, तीनों चीजें दे रखी है लाइबिलिटी की। लिख लो यहाँ total assets is equal to, एक तो शेयर होल्डर फंड है, प्लस करो इसके अंदर नॉन Current Liability, प्लस करो Current Liability, और इन दोनों को भी चेक करो तो इसको क्या बोलते हैं हम, Total Debt. ध्यान रख लेना, Total Debt का मतलब करंट भी और नॉन करंट भी, दोनों को ही Total Debt. आप डायरेक्ट ये पुट कर दो या अलग अलग कर दो, बात वही है। करो जरा यहाँ पर शेयर होल्डर फंड आपको दे रखा है कितना, 1,60,000, पुट कर दो 1,60,000। अभी आपने नॉन Current Liability ये 320 फाइंड आउट कर दी, ये रही non current liability. Current liability 40,000 दे रखी है, मैंने अभी बताया दोनों को ऐड करोगे तो कितना बनता है 360। चेक करो ये रहा, ये दे रखा Total Debt. आप Total Debt लिख दो या फिर अलग अलग लिख दो, बात एक ही है। टोटल करो ये कितना बना, ये बन गया 3 और 1 4, 4 के बाद 5, 5,20,000 आ गया।
ये क्या चीज आ गई मेरी, Total Assets आ गई, ध्यान रख लेना, इसी की तो जरूरत थी हमें। अब पुट कर दो इसको यहाँ पर Total Assets को, कितने निकल गई 5,20,000। और डेट कितने निकले थे, ये देखो ये रहे डेट, ये रहे कितने निकले हैं 320, लिख दो 3,20,000। करते हो तो 1.625 is to one आ जाएगा। ये आंसर आ गया इस क्वेश्चन का, क्लियर हो गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन था क्योंकि असेट साइड की कोई आइटम थी लेकिन लाइबिलिटी की तीनों थी, तो जो टोटल लाइबिलिटी आएगी वो इक्वल टू तो Total Assets के ही बनेगी। तो हम ये फार्मूला लगा देंगे Total Assets इक्वल टू जितनी भी लाइबिलिटी में तीन आइटम पुट करते हैं, shareholder fund plus non current plus current liability, तो Total Assets के इक्वल आ गई। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 54, रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Total Debt दे रखे हैं आपको 60 लाख, शेयर होल्डर फंड दे रखा है 10 लाख, रिजर्व एंड सरप्लस है 2,50,000, Current Assets आपको 25 लाख और वर्किंग कैपिटल दे रखी है 5 लाख। कहता है calculate total asset to debt ratio, हमें total asset to debt ratio find out करना है। देखो हमें Total Asset चाहिए और डेट चाहिए, इस ये इंफॉर्मेशन गिवन है। Total Debt दे रखा है, टोटल का मतलब क्या होता है, नॉन करंट और करंट दोनों इन्वॉल्व है। हमें तो कौन से चाहिए, नॉन Current Liability चाहिए। तो कैसे निकलती है, देखो वर्किंग कैपिटल दे रखी है, यदि हमें Current Liability पता चल जाए तो हम यहां से क्या निकाल लाएंगे, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी निकाल लाएंगे। तो पहले तो वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला लिख दो क्योंकि उसकी इंफॉर्मेशन दे रखी है ये लिखो working capital is equal to के इक्वल है, याद करो working capital current assets minus current liability, ये निकल गई अब हमारी। देखो वर्किंग कैपिटल 5 लाख रुपी दे रखी है, पुट कर दो 5 लाख रुपी, और Current Assets आपको दे रखी है कितनी, 25 लाख, पुट करो 25 लाख, और Current Liability दे नहीं रखी, निकल गई। तो अब इसको इक्वेशन को सॉल्व कर लो, Current Liability को तो इधर ले लो और इसको इधर, ये माइनस में आ गया, तो Current Liability तो आपके पास आ गई 25 लाख और माइनस कर दो इसमें से 5 लाख, तो यानी कि Current Liability तो 20 लाख आ गई। अब हमारे डेट निकल गए, सुन लो कैसे निकल गए, ये रहा, ये तो Current Liability आई है, Total Debt दे रखे हैं, लिख लो Total Debt किसके इक्वल थे, बताया था अभी आपको। Total Debt है non current liability plus current liability, current liability ये भी गिवन है और ये भी गिवन है, तो नॉन Current Liability आ गई जिसकी जरूरत थी आपको। पुट करो Total Debt 60 लाख रुपी दे रखे है और नॉन Current Liability गिवन नहीं है, बट Current Liability अभी अभी आप फाइंड आउट कर लाए 20 लाख, नॉन करंट, ये जब इधर जाएगा तो माइनस का साइन हो जाएगा, लिख लो नॉन Current Liability कितनी आ गई 60 लाख, माइनस करो 20 लाख, कितना आ गया 40 लाख रुपये आ गया। एक चीज तो आपके पास आ गई, याद रख लेना, ये क्या चीज आ गई आपकी, डेट आ गई। क्लियर है। अब क्या चीज की जरूरत है हमें, Total Assets. Total Assets देखो असेट्स से रिलेटेड आपको फिक्स असेट्स तो दे ही नहीं रखी, लाइबिलिटी साइड यदि हम ले लें, हमें शेयर होल्डर फंड दे रखा है ये रहा, और साथ में दोनों लाइबिलिटी दे रखी है, तो टोटल लाइबिलिटी आ गई, और टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल बनेगी, Total Assets के। लिख लो यहाँ Total Assets लिखो यहाँ पर। अब आप टोटल लाइबिलिटी बनेगी उसी के तो इक्वल आएगी। Total Assets कैसे निकल गई, शेयर होल्डर फंड और प्लस कर दो यहाँ पर नॉन Current Liability जो अभी निकाली प्लस Current Liability, पुट कर दो यहाँ। शेयर होल्डर फंड आपको दे रखा है, देखो कितना है, टेन लाख रुपी, लिखो टेन लाख। और नॉन Current Liability अभी अभी निकाल ली फोर्टी लाख, लिख दो फोर्टी लाख। Current Liability ये रही ट्वेंटी लाख, लिखो, वरना हमें तो Total Debt भी दे रखे थे। इन दोनों को क्या बोलते हैं, Total Debt. ये देखो ये रे Total Debt सिक्सटी, दोनों का सम भी सिक्सटी बनता है, सिक्सटी और ये कितना बन गया, ये बन गया आपका सेवेंटी लाख। आपके पास Total Assets तो आ गई, लिख लो ये Total Assets, पास Total Assets आ गई सेवेंटी, और ये लिख भी दिया करो यहाँ पर एक total assets equal to total liability, भाई इसी के तो बराबर आएगी, जितनी मेरी टोटल लाइबिलिटी होगी वो किसके इक्वल आएगी, Total Assets के, इसलिए हमने लिख दिया। इसीलिए ये टोटल लाइबिलिटी का फार्मूला लगा दिया था। टोटल लाइबिलिटी की तीनों आइटम दे रखी हैं तो अपने आप Total Assets के इक्वल आएगी। पुट कर दो अब यहाँ, ये कितना आ गया आपका, ये रहा, ये देखो टोटल असेट सेवेंटी लाख रुपी आ गई। ये पुट करो यहाँ पर, ये लिखो सेवेंटी लाख रुपी और डिवाइड कर दो इसको फोर्टी लाख जो टोटल आपके डेट आए थे लॉन्ग टर्म, करोगे तो one point seven five is to one आ गया। ये इसका आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर हो गया? काफ़ी अच्छा था ये। ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं जिनमें Total Assets आपको किससे निकालनी पड़ रही है, लाइबिलिटी से, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे फार्मूला लगा दिया करो। क्लियर है? अब एक और क्वेश्चन करते हैं 55, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। Total Debt दे रखा है फिफ्टीन लाख रुपी, Current Liability आपको दे रखी है फाइव लाख रुपी, कैपिटल एम्प्लॉयड दे रखा है फिफ्टीन लाख। कहता है calculate total asset to debt ratio. हमें total asset to debt ratio find out करना है। हमें एक तो Total Asset चाहिए और साथ में क्या चाहिए, डेट। डेट तो आपको मिल गया, कैसे मिल गया देखो जरा, ये आपको information गिवन है, Total Debt दे रखे हैं। Total Debt किसको बोलते हैं, ये देखो, ये बैलेंस शीट पे चले जाओ, इन दोनों को ऐड कर दो तो क्या बनते हैं, Total Debt. याद रख लो, जब आपको Total Debt पता है और Current Liability पता है तो क्या नॉन Current Liability नहीं आ गई? आ गई। ये देखो ये रहा Total Debt किसके इक्वल है, non current liability plus current liability. Formula put करो तो डेट तो मिल गया हमें। लिखो यहां पर total debt equal to non current liability plus current liability, याद रख लो ये गिवन है क्वेश्चन के अंदर, ये रहे फिफ्टीन लाख, पुट कर दो फिफ्टीन लाख। बहुत ध्यान से करो, बहुत इजी है। नॉन Current Liability गिवन नहीं, वही फाइंड आउट करनी है। Current Liability है देखो ये दे रखी फाइव लाख, क्लियर है, ये तो निकल गया हमारा। नॉन का इसको इधर ले जाओगे माइनस का साइन आ गया, लिखो नॉन Current Liability किसके इक्वल आ गई आपकी, फिफ्टीन लाख माइनस फाइव लाख। ये क्या चीज आ गए आपके, टेन लाख तो आ गए आपके, डेट तो आ गए क्वेश्चन में, नोट कर लो ये रहा। इसी को नॉन Current Liability को ही क्या बोलते हैं, डेट बोलते हैं, ध्यान रख लो। देखो यहाँ Total Assets कैसे निकलेगा, असेट्स की तो कोई information है नहीं, लेकिन लाइबिलिटी साइड की तीनों चीजें आपको पता चल गई। कैसे पता चल गई देखो, जो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो किसके इक्वल है, देखो ये लिखा हुआ capital employed, shareholder fund plus non current liability, यानी कि ये दोनों आपको गिवन है, इन दोनों का सम पता है। Current Liability अभी अभी आपने निकाल दे रखी थी फाइव लाख, ऐड कर दें तो क्या आ गई टोटल लाइबिलिटी। तो क्या हम ये नहीं लिख सकते टोटल लाइबिलिटी के इक्वल है तो Total Assets किसके इक्वल आ गई, capital employed plus current liability के इक्वल ही तो आई। लिख दो यहाँ पर total assets equal to इसीलिए फार्मूले आपको खुद बनाओ, याद रख लो, कभी गलती नहीं होगी। हम ये कह सकते हैं Total Assets किसके इक्वल आ जाएगी, कैपिटल एम्प्लॉयड और प्लस करंट लाइबिलिटी। और ये याद रख लो कैपिटल एम्प्लॉयड आपका क्या चीज है, share holder fund plus non current liability, दोनों को मिलाकर ही तो कैपिटल एम्प्लॉयड है। तो हमें लाइबिलिटी साइड की तीनों ही तो आइटम पता चल गई, शेयर होल्डर फंड पता चल गया, नॉन करंट लाइबिलिटी, जिन दो उन दोनों को मिलाए तो कैपिटल एम्प्लॉयड और प्लस करंट लाइबिलिटी, तो टोटल लाइबिलिटी आ गई। और वो टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल होगी, Total Assets के। लिख दिया ये रहा, पुट करो अब यहाँ कैपिटल एम्प्लॉयड कितना दे रखा है, 15 लाख, लिख दो 15 लाख, और प्लस करो करंट लाइबिलिटी ये दे रखी 5 लाख, ये रहा, ये कितना बन गया, 20 लाख बन गया। याद रख लो ये क्या चीज आ गई आपकी Total Assets, यही तो थी आपकी Total Assets. और आप ये लिख सकते हो नीचे total assets equal to total liability, क्योंकि ये टोटल लाइबिलिटी का ही तो सम आया जो कि Total Assets के इक्वल रहेगा। ऐसे लिख दिया करो, ज्यादा बेटर है। भैया हमें असेट्स की तो कोई आइटम दी नहीं थी, लाइबिलिटी साइड की दे रखी थी सारी आइटम, तो लाइबिलिटी किसके इक्वल बैठेगी, Total Assets के, इसीलिए हमने फार्मूले में Total Assets और लाइबिलिटी की आइटम लिख दी। अब ये पुट कर दो यहाँ पर, ये तो 20 लाख है, लिख दो 20 लाख, और वो लाइबिलिटी कितनी दे रखी है आपको, ये रही 10 लाख, लिख दो लाइबिलिटी डेट, यानी के रेशियो क्या आ गया आपका 2:1, यही तो आंसर है इसका। ये लो, ये हो गया, क्लियर हो गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 56, बहुत ध्यान से करते जाओ, ये वर्किंग में बना रखा है, आप रजिस्टर पे नोट कर लो, इससे आपके सारे क्वेश्चन के खुद फार्मूले जनरेट हो जाएंगे, वरना ऐसे बहुत सारे फार्मूले लिखते रहोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी याद कर रखनी, क्योंकि हमें 18 फार्मूले तो वैसे ही लर्न करने हैं जो आपके मे-, मेजर बनते हैं, लेकिन ये जो छोटे छोटे बनते हैं तो खुद बैलेंस शीट से बना लो अपने आप। क्लियर है? अब करते हैं 56, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Total Debt दे रखे है 12 लाख रुपी, शेयर होल्डर फंड दे रखा है 2 लाख रुपी, रिजर्व एंड सरप्लस 50,000, जिसका कोई यूज नहीं होगा क्योंकि शेयर होल्डर फंड में ही वो इंक्लूड है, याद रखना। Current Assets दे रखी है 5 लाख रुपी, वर्किंग कैपिटल है 1 lakh. Calculate total asset to debt ratio, हमें total asset to debt ratio find out करना है। ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है। Total Debt दे रखा है, Total Debt किसको बोलते हैं, जिसके अंदर ये दोनों इन्वॉल्व हो, करंट भी और नॉन करंट भी, यानी कि Total Debt ये रहा। तो आपके पास यदि करंट लाइबिलिटी पता चल जाए तो आपको डेट पता चल गए, नॉन करंट लाइबिलिटी। पहले तो वो फार्मूला लगा दो, या कैसे निकल सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में वर्किंग कैपिटल दे रखी है तो वर्किंग कैपिटल का फार्मूला लगा दो, करंट लाइबिलिटी आ जाएगी। किसके इक्वल है, current assets minus current liability. सोच के करते जाओ, कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि देखो ये इक्वेशन है, वर्किंग कैपिटल गिवन है, Current Assets गिवन है, तो करंट लाइबिलिटी आ गई, और करंट लाइबिलिटी आ जाएगी तो हम non current liability find out कर लेंगे, क्योंकि Total Debt दे रखा है जिसमें दोनों इन्वॉल्व है। वर्किंग कैपिटल कितनी दे रखी है, 1 लाख रुपी, पुट करो यहाँ फार्मूले में, ये तो वन लाख रुपी दे रखी है और ये करंट असेट्स आपको दे रखी फाइव लाख रुपी, लिख दो फाइव लाख रुपी। ये करंट लाइबिलिटी है नहीं, करंट लाइबिलिटी तो आपकी आ गई फाइव लाख, माइनस कर दो इसमें से वन लाख, तो करते हो तो फोर लाख करंट लाइबिलिटी आई है, याद रख लेना। अच्छा, अब आपको Total Debt दे रखे हैं। Total Debt किसके इक्वल बताए थे? ये नॉन करंट और प्लस करंट। तो दो चीजें पता चल गई तो नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई, और नॉन करंट लाइबिलिटी तो चाहिए यहाँ पर हमें, मिल गई हमें। लिखो Total Debt का formula, total debt equal to non current liability के और प्लस करंट लाइबिलिटी के, याद रख लो। ये आपको बता रखे हैं इसीलिए देखो ये रे, यहाँ Total Debt कितना दे रखा है, ट्वेल्व लाख रुपी, पुट कर दो twelve lakh rupee, equal to करो नॉन करंट लाइबिलिटी गिवन नहीं है बट करंट लाइबिलिटी अभी अभी फाइंड आउट हो गई, कितनी हो गई फोर लाख। ये जब इधर जाएगी तो माइनस का साइन हो गया, करो तो नॉन करंट लाइबिलिटी लिख दो, और नॉन करंट लाइबिलिटी कितनी आ गई ट्वेल्व लाख, माइनस करो उसमें से फोर लाख, तो एट लाख रुपी तो आपके डेट आ गए, याद रख लेना। लिख लो ये तो डेट आ गए आपके, क्लियर है। नॉन करंट लाइबिलिटी को ही तो यही बोलते हैं। अब आगे चलते हैं, अब हमें क्या चाहिए, Total Assets, और असेट साइड की तो कोई आइटम दे ही नहीं रखी, तो लाइबिलिटी की यदि हमें तीनों तीन आइटम पता चल जाए तो टोटल लाइबिलिटी आ गई, और टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल आएगी, Total Assets. लाइबिलिटी की तीनों चीज पता है, कैसे पता है, देखो शेयर होल्डर फंड दे रखा है, नॉन करंट लाइबिलिटी ये निकल गई, लाइबिलिटी ये रही, तीनों को ऐड कर दो तो क्या बन गई टोटल लाइबिलिटी, और टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल है, Total Assets. पुट कर दो यहाँ, लिख दो total assets is equal to, लिख दो शेयर होल्डर फंड, ये देखो ये रहा, ये Total Assets है, किसके इक्वल आएगी, टोटल लाइबिलिटी। हमें तीनों चीजें पता है, ये भी ये भी ये भी, तो आ गई Total Assets. पुट कर दो यहाँ शेयर होल्डर फंड, प्लस कर दो इसमें नॉन करंट लाइबिलिटी, प्लस कर दो करंट लाइबिलिटी, पुट कर दो ये रहा शेयर होल्डर फंड, तो ये दे रखे टू लाख रुपी, लिखो two lakh rupee. Non current liability eight lakh rupee आप अभी अभी फाइंड आउट कराए, लिख लो। करंट लाइबिलिटी फोर लाख, और ये तो इन दोनों का सम वैसे भी बताया किसको बोलते हैं, Total Debt को। कितना बनता है ट्वेल्व लाख, वो दे ही रखा था, अलग अलग लिख दो या डायरेक्ट ट्वेल्व लाख लिख दो, बात एक ही है। कितना बन गया चेक करो, फोर्टीन लाख रुपी, और ये क्या चीज आ गई आपकी Total Assets, आ गया समझ। लिख दो इसके आगे ये ये आपकी Total Assets है, और ये भी नीचे लिख दिया करो ऐसे, total assets equal to total liability. ये बोल सकते हैं ना हम, ये Total Assets किसके इक्वल आएगी, टोटल लाइबिलिटी के। अब ये वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर फार्मूले में, भाई फोर्टीन लाख पता चल गया और नॉन करंट लाइबिलिटी एट लाख, लिख लो यहाँ पर। अब ये तो फोर्टीन लाख दे रखा है आपको, लिख दो फोर्टीन लाख, डिवाइड कर दो एट लाख हो तो one point seven five is to one आ जाएगा। ये इसका आंसर था, क्लियर हो गया। काफी अच्छा था ये क्वेश्चन भी, बहुत ध्यान से रखो, ये बैलेंस शीट याद रख लो, ये वर्किंग्स है, इसको एक पेज पे उतार लो अपने रजिस्टर में, ये बहुत हेल्प करेगा आपके छोटे छोटे फार्मूले जनरेट करने में। क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर करने में भी।
अब आज हमारे अभी ये 56 तक कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करते हैं, आप यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए। कोई भी डाउट लगता है you ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।